मेरे प्यारे साथियों, Exam Choice पे आपका स्वागत है। अगर आप SSC, bank, railway, UP triple S C, UP SI, railway, UP लेखपाल किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैं मैथ का सेशन लेके आया हूं। ठीक है, हमारे इस सेशन में टाइम एंड वर्क चल रहा है। मैंने पहली वीडियो में कॉन्सेप्ट सिखाया है, आज हम बचे हुए कॉन्सेप्ट को क्वेश्चन के माध्यम से करेंगे। सबसे पहले अगर आप मेरे नए स्टूडेंट हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। मेरे द्वारा SSC CHSL previous year paper कराए जा रहे हैं कॉन्सेप्ट के साथ। ऐसे ही रेलवे के भी पेपर मैं करा रहा हूं। सभी डिफेंस एग्जाम के लिए मेरे द्वारा प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। ठीक है, अब हम आ जाते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। ठीक, पहला क्वेश्चन, ए बी और सी क्रम से 10 दिन, 15 दिन और 12 दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं। ठीक है, ए और सी ने 3 दिनों तक काम किया और फिर ए को बी से बदल दिया गया। यदि बी और सी शेष कार्य को पूरा करते तो ए प्लस सी और बी प्लस सी द्वारा लिए गए समय के बीच अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है भाई, स्टार्ट करें अब। चलो देखो भाई, इसमें क्या बोला है ये बताओ पहले। इसमें ए बी सी दे रखे हैं पहले, ए बी सी 10 दिन, 15 और 12। ए 10, बी 12, सॉरी बी 15 और सी 12 दिनों में काम पूरा कर सकते हैं। पहले हमारा क्या काम होता है, एलसीएम ले लो। एलसीएम कितना आ जाएगा, 60। यही हमारा टोटल वर्क होगा। 10 से भाग लगाओ 6 बार, 15 से 4 बार और 12 से 5 बार। अब आगे देखो, आगे क्या बोला है, ए और सी ने 3 दिनों तक एक साथ काम किया। ए और सी, ए की क्षमता कितनी है 6 और सी की कितनी है 5। तो बताओ कितने दिन तक काम किया, उन्होंने काम किया 3 दिन तक। तो ए प्लस सी तीन गुणा ग्यारह तैतीस काम कर दिया। फिर ए को बी से बदल दिया गया, मतलब ए के स्थान पर बी आ गया। अब ए के स्थान पे कौन आ गया? बी। जब ए के स्थान पे बी आ गया, ए भैया चले गए, तो बी और सी शेष कार्य को पूरा करते हैं। तो बी की क्षमता कितनी है? चार, और सी की कितनी है? पाँच। तो काम कितना बचा? साठ में से तैंतीस गए तो सत्ताईस काम। सत्ताईस काम को बी चार और सी पाँच, नौ की स्पीड से कितने दिन में? तीन दिन में समाप्त कर देंगे। लेकिन पूछा क्या है? ए प्लस सी और बी प्लस सी द्वारा लिए गए समय के बीच अनुपात बताना है। ए प्लस सी दोनों ने कितने दिन काम किया? तीन दिन दे रखा है पहले ही, तो तीन दिन काम किया। अनुपात बी प्लस सी कितने दिन, कितने दिन काम किया होगा? तीन दिन। तीन से तीन कट गया, एक अनुपात एक, ऑप्शन नंबर सी। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी समस्या हो, कमेंट बॉक्स में बताओ मुझे, ठीक है। चलें अब इससे आगे। आगे देखो भाई, ऐसा ही सवाल है। पी क्यू और आर क्रम से छः दिन, नौ दिन और बारह दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। पी और क्यू ने दो दिन तक एक साथ काम किया। देखो पी क्यू आर मैंने ले लिया, पी क्यू और आर, ठीक। छः नौ बारह दिन, छः नौ बारह दिन में कर सकते हैं। पी और क्यू ने, पी और क्यू ने दो दिन तक एक साथ काम किया। पी और क्यू, एलसीएम ले लो पहले, कितना आ जाएगा? एलसीएम आ जाएगा एक सौ आठ ले लूँ मैं या छत्तीस, छत्तीस ले लो, छत्तीस आ गया मेरा एलसीएम, ठीक। छः से भाग लगाओ छः बार, नौ से चार, बारह से तीन, ये क्या आ गई इनकी क्षमता, छः चार तीन, ये आ गई इनकी क्षमता। पी और क्यू ने दो दिन तक एक साथ काम किया, पी और क्यू दस काम एक दिन में, तो दो दिन काम किया तो काम कितना हो गया बीस। अब काम कितना बचा, छत्तीस में से बीस गए तो काम बचा अब सोलह।
सोलह काम को कौन करेंगे भाई? क्यू को आर से बदल दिया गया, मतलब क्यू भाई साहब चले गए और आर भाई साहब आ गए। पी और आर शेष कार्य को पूरा करते हैं। पी और आर छः और तीन नौ, नौ की स्पीड से सोलह बटे नौ, यही आएगा सोलह बटे नौ। तो पूछा क्या है, तो P plus Q और P plus R द्वारा किए गए कार्य के बीच अनुपात ज्ञात करो। कार्य के बीच बताना है, कार्य कितना है, तो 20 काम किया था P plus Q ने, P plus Q ने तो 20 कार्य किया था, तो 20 रख दिया, ठीक। और काम कितना, शेष काम किसने किया था, 16 काम बचा था, 16 काम किया था P और R ने, ये वाले P और R, तो 16, 5 से 4 बार, सॉरी 4 से कटेगा, 4 से 5 बार और 4 से 4 बार, ऑप्शन नंबर बी। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत आ गया भाई समझ में? अब चलें इससे आगे, देखो ये आ गया अगला, एक्स वाई और जेड, ये नए तरीके के सवाल हैं, ठीक है, जो टाइम एंड वर्क में अब पूछे जाते हैं, अब पहले वाले सवाल नहीं पूछे जाते। एक्स वाई और जेड क्रम से 24 दिन, 15 और 8 दिनों में एक साथ एक काम को पूरा कर सकते हैं। पहले तो लिख लिया करो, एक्स वाई जेड 24, 15 और 8। पहले एलसीएम लो, कितना आ जाएगा, 120, 24 पंजे 120, 15 अट्ठे 8 से 15, ये इनकी आ गई क्षमता, ठीक। एक्स और जेड ने 3 दिनों तक एक साथ कार्य किया, एक्स ये रहा और जेड ये रहा, 15 और 5 20, कितने दिन, 3 दिन। एक दिन में 20 काम और 3 दिन में कितना कर दिया, 60 काम। तो काम कितना बचा, 60 गए तो 60 ही बचा, 60 घटा दो, काम बचेगा 60।
फिर जेड को वाई से बदल दिया गया, मतलब जेड भाई साहब काम को छोड़ दो और वाई भाई साहब आप आ जाओ, ऐसा बोला गया। तो वाई आ गया और जेड चला गया। यदि एक्स और वाई शेष कार्य पूरा करते हैं, काम कितना बचा था? साठ। एक्स और वाई की क्षमता कितनी हो जाएगी? आठ और पंद्रह, आठ और पाँच, तेरह। अब पूछा गया X Y J, X Z और एक्स वाई द्वारा किए गए, लिए गए समय के बीच अनुपात बताना है। तो बताओ कितना समय लिया? तीन लिया होगा इसी का समय। समय तो पहले एक्स वाई ने, एक्स और जेड ने तीन दिनों में, मतलब समय तीन दिन आ गया एक्स और जेड का, और एक्स वाई का कितना आ जाएगा? साठ काम तेरह की स्पीड से, तो ये आ जाएगा तीन से ये कट जाएगा बीस बार, तेरह अनुपात बीस, ऑप्शन नंबर बी। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? ठीक है भाई, अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। आगे देखो, एम एन और ओ क्रम से नौ दिन, बारह दिन और चौबीस दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। एम एन ओ नौ, बारह, चौबीस। एलसीएम लो कितना आ जाएगा? एलसीएम बताओ भाई कितना आएगा? एलसीएम आ जाएगा बहत्तर। एलसीएम आ गया बहत्तर। अब देखो एम और ओ ने तीन दिनों तक एक साथ काम किया। एम और ओ ने, पहले तो इनकी क्षमता निकालो, नौ से आठ, बारह से छः, चौबीस से तीन, ये इनकी क्षमता का आ गया। तो एक बात देखो, इसमें बहुत ही ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। कैसे? एम और ओ ने तीन दिनों तक एक साथ किया। एम और ओ की क्षमता कितनी है? आठ और तीन ग्यारह, ठीक है। ओ को एन से बदल दिया गया, ओ हट गया, एन आ गया। एम और एन शेष कार्य को पूरा करते हैं, आठ और छः चौदह की रफ्तार से।
लेकिन पूछा क्या गया ये इस पर ध्यान दिया करो। तो एम ओ द्वारा संपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए समय और एम प्लस एन द्वारा संपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए गए समय का अनुपात। तो ये बताओ, जब एफिशिएंसी का रेशियो दे रखा है जी तो टाइम का क्या हो जाएगा? उल्टा हो जाता है, चौदह अनुपात ग्यारह। यही तो आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई। जिसकी समझ में ना आए वो मेरी पहली वीडियो देखे, ठीक है, टाइम एंड वर्क की पहली वीडियो, वो शुरू से पढ़ोगे, शुरू से पढ़ोगे तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगी, ठीक है भाई। अब बीच में से आओगे तो समझ में तो आने से रही। देखो भाई, एक्स व्यक्ति पचपन दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। यदि एक्स प्लस सिक्स व्यक्ति होते तो ग्यारह कम दिनों में काम समाप्त हो सकता था। एक्स और एक्स प्लस छः का अनुपात क्या है ये बताना है। तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं है भाई। देखो एम वन डी वन लगा दो, एक्स व्यक्ति पचपन दिन में वही काम एक्स प्लस छः व्यक्ति ग्यारह दिन कम, तो कितने दिन हो गए? चौवालीस, ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह चौक चौवालीस। पूछा किसका है? एक्स बटे एक्स प्लस छः का अनुपात पूछा है, तो एक्स का कितना हो जाएगा? चार, और एक्स प्लस छः का कितना हो जाएगा? पाँच, चार अनुपात पाँच, ऑप्शन नंबर ए। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई। यहाँ तक समझ में आ गया? अच्छा लगा लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। आगे देखो, बारह व्यक्ति या एक्स व्यक्ति चार दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। मतलब क्या है इसका? या तो बारह व्यक्ति, बारह व्यक्ति चार दिन में काम पूरा करें बराबर, या एक्स व्यक्ति चार दिन में काम पूरा कर सकते हैं, ये है इसका मतलब। यदि एक्स प्लस वाई व्यक्ति होते, यदि एक्स प्लस वाई व्यक्ति होते तो पी दिनों में चार गुना काम समाप्त हो सकता था। एक्स प्लस वाई व्यक्ति होते तो पी दिनों में इंटू पी कितने गुना काम हो सकता था? चार गुना। ये वर्क है तो नीचे आएगा, तो पी का मान ज्ञात करो, बराबर किसके होगा? एक्स इंटू फोर, क्योंकि यही तो दे रखा है बारह व्यक्ति या चार व्यक्ति चार दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं। बस निकाल दो। अब देखो x और y का अनुपात दे रखा है सात अनुपात एक अनुपात सात, x का एक y का सात रख दो, आठ, आठ से ये कितना हो जाएगा? टू पी, तो p बराबर कितना आ जाएगा? टू। Option number C. कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई, यहाँ तक समझ में आ गया? अच्छा लगा? चलो अब ये देखो, ए की दक्षता बी से दुगनी है और बी की दक्षता सी से दुगनी। मैं ए बी सी तीन मान लूँ, देखो सी से दुगनी है बी की, तो सी की एक तो बी की डबल कर दी, बी से दुगनी है ए की, जब बी की दो है तो ए की कितनी हो जाएगी? चार, डबल, यही बोला है। यदि ए और बी किसी कार्य को चार दिनों में पूरा कर सकते हैं, ए और बी की क्षमता कितनी है? छः। अगर दोनों मिलकर एक दिन में छः काम करते हैं तो चार दिन में कितने करेंगे? चौबीस काम। यही तो टोटल वर्क होगा। टोटल वर्क कितना आ गया? चौबीस। तो सी द्वारा अकेले कार्य पूरा करने में लगा समय, सी की क्षमता कितनी है? एक, आंसर कितना आ जाएगा? चौबीस, ऑप्शन नंबर ए। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई, आ गया समझ में? अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अब देखो ए और बी एक साथ बारह दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। ए और बी की दक्षता का अनुपात तीन दो है और बी द्वारा कार्य पूरा करने के लिए लिया गया समय ज्ञात करें यदि वे वैकल्पिक दिनों में कार्य पूरा और पहले बी शुरू करता है, ये बताना है। ठीक, निकालो अब कैसे निकालेंगे। देखो ए और बी की क्षमता कितनी दे रखी है? तीन दो, ठीक है।
तीन दो दे रखी है। अब काम कितना है ये बताओ पहले। अब बी जाएगा एक दिन बारह दिनों में, तो दोनों अगर व्यक्ति करते तो तीन और दो पाँच गुणा बारह, टोटल काम कितना होता? साठ। यही तो होगा, तीन और दो, एक ही क्षमता तीन, बी की दो, दोनों मिलके काम करते, एक साथ काम करते तो पाँच काम करते एक दिन में, तो बारह दिन में साठ काम, तो टोटल वर्क तो यही होगा, साठ ही होगा। टोटल वर्क साठ हो गया। अब देखो बी शुरू करता है, यदि वैकल्पिक दिनों में ज्ञात करें, पहले बी शुरू करता है, पहले बी जाएगा, एक दिन में काम कितना करके आएगा? दो। फिर ए जाएगा, काम कि अगले दिन एक दिन में काम कितना करेगा? तीन। तो काम तो हो गया पाँच, दिन लग गए दो। ठीक है। अब ये बताओ कि साठ के पास पहुंचने के लिए बारह से मल्टीप्लाई इसमें तो बारह से इधर हो जाएगा, तो दिन के साठ काम हो गया टोटल, और दिन लग गए चौबीस। चौबीस दिन में काम पूरा हो जाएगा भाई, क्योंकि यही तो बोला है ए और बी द्वारा, ए और बी द्वारा पूरा करने के लिए लिया गया समय ज्ञात करें। अगर दोनों एक साथ करते तो बारह दिन लगते, लेकिन अलग-अलग करेंगे एक एक दिन छोड़ के तो दिन कितने लगेंगे? चौबीस। ठीक है भाई, आ गई बात समझ में। चलो अब देखो ए और बी द्वारा किसी काम को पूरा करने के लिए लिए गए समय का अनुपात चार अनुपात पाँच है। ए को उसी कार्य को पूरा करने में बी की तुलना में चार दिन कम लगते हैं। उनकी क्षमता का अनुपात बताएं यदि ए 120 दक्षता पर काम करता है। ठीक है भाई, ये बताना है। अब देखो ए और बी द्वारा किसी काम को पूरा करने के लिए समय का अनुपात दे रखा है भाई ये ए और बी चार अनुपात पाँच, ये टाइम का हो गया, ये टाइम का हो गया अनुपात। तो क्षमता का कितना हो जाएगा, इफिशियंसी का पाँच अनुपात चार। यदि ए की क्षमता एक सौ बीस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट कितनी होती है? छः बटे पाँच, पाँच से कितनी हो जाए? छः, तो मतलब ए की क्षमता हो गई छः, और बी की तो वही रहेगी चार।
उनकी क्षमता का अनुपात ज्ञात करें तो तीन दो, ऑप्शन नंबर ए। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम बताओ भाई, यही तो पूछा है हमें। चार दिन कम लगते हैं, ये इससे तो कोई मतलब ही नहीं रहा। ठीक है भाई, आ गई बात समझ में। अगर अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। अब देखो, यदि ए प्लस फोर लड़कों द्वारा ए प्लस फाइव दिनों में किया गया कार्य ए प्लस फाइव लड़कों द्वारा ए प्लस बीस दिनों में किए गए कार्य के बराबर है तो ए का मान ज्ञात करें। वही एम वन डी वन लगाना है। ए ए प्लस फोर लड़कों द्वारा कितने दिनों में, ए प्लस फाइव दिनों में, बराबर ए प्लस फाइव लड़कों द्वारा ए प्लस बीस दिनों में। ठीक है, अब देखो इसका मल्टीप्लाई कर लो पहले, ए स्क्वायर प्लस पंद्रह A plus four A plus पंद्रह चौक साठ बराबर ए स्क्वायर प्लस बीस A plus five A plus बीस पंजे सौ। ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, तो इधर कितना बचा, पंद्रह और चार उन्नीस ए प्लस साठ बराबर इधर कितना हो जाएगा, बीस और पाँच पच्चीस ए प्लस एक सौ सौ, ये हो गया। अब देखो पच्चीस में से उन्नीस गए तो कितने बचे, सिक्स ए बराबर इधर चालीस बचा। अब छः से चालीस में भाग लगाओ तो गलत हो गया क्या कहीं, एक बार चेक करना भाई।
गलत हो गया, साठ नहीं आएगा ये, पाँच है पाँच, ये इस जगह गलत हो गया भाई, ये पाँच है, मैंने पंद्रह कर दिया ये, इस वजह से गलत हो गया। देखो ए प्लस फोर और ए प्लस फाइव, इसका मल्टीप्लाई करना है बस, A plus five A plus बीस, इससे मल्टीप्लाई कर लेना बस, ठीक है भाई। उसका मान आ जाएगा, मान कितना आएगा, बीस आ जाएगा, क्योंकि बीस को रख के देखो, बीस आठ चौबीस और ये हो जाएगा पच्चीस, ये हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा चालीस। बीस रख के अगर देखें तो बीस, ये हो जाएगा चौबीस गुणा पच्चीस बराबर पच्चीस गुणा चालीस, यही तो होना चाहिए। पच्चीस से पच्चीस कट जाएगा, एक चालीस बटे चौबीस बराबर बैठेगा नहीं बैठेगा, बैठना चाहिए भाई। पच्चीस चक सौ, एक हज़ार पच्चीस, देख लेना, ठीक है भाई। Thank you. इससे आगे हम कल चलेंगे।